Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर 11 से 12 साल के बच्चे के लिए शर्ट सिलना सिखाएँगी। तो यहाँ पर देखिए, मैंने सबसे पहले आगे वाले पल्ले को लिया है और यहाँ पर मैंने जो दो इंच का मार्जिन लिया है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, अलग से पट्टी लगाएँगे। तो इसीलिए आधा इंच का मार्जिन छोड़ के बचे हुए कपड़े की हम यहाँ पर कटिंग करेंगे। अगर आप अलग से पट्टी नहीं लगाना चाहती हैं तो ऐसे ही फोल्ड करके सिलाई लगा सकती हैं। तो यहाँ पर मैंने पेपर पेस्टिंग को ब्लैक कलर के कपड़े पर चिपका लिया है। तो इस पट्टी को हम यहाँ पर क्या करेंगे, उल्टी तरफ़ से रखेंगे और रखने के बाद हमें यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। यहाँ पर कुछ इस तरह से प्रेस कर देंगे। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस पट्टी को सीधी तरफ़ से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके हमें एक या दो पॉइंट पर सिलाई लगा देनी है। ये हमारी काज वाली पट्टी रहेगी, ठीक है। और दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने इसकी कटिंग करी थी, तो अगर आप लोगों ने कटिंग की वीडियो नहीं देखी है तो आप लोग कटिंग की वीडियो भी ज़रूर देख लें। इससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि हमने किस तरह से शर्ट को बनाया है। तो हमारे यहाँ पर काज वाली पट्टी सिलकर तैयार हो गई है। अब हम यहाँ पर दूसरा पल्ला लेंगे और इसमें हमें उल्टी तरफ़ से फोल्ड करके सिलाई लगा देनी है। इस वाले पल्ले में हमें बटन लगाने हैं। और दोस्तों, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। इस तरह की पॉकेट भी लगाई है, ठीक है। अब हम यहाँ पर पीछे वाले पल्ले को लेंगे और इसकी सीधी साइड ऊपर रखेंगे और आगे वाले पल्ले की सीधी साइड नीचे की तरफ़ रखेंगे। तो इस तरह से आधा इंच का मार्जिन छोड़ के शोल्डर सिलेंगे। और इसमें हमें क्या करना है, एक दाब सिलाई लगा देनी है कुछ इस तरह से। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, दोनों पल्ले को बराबर करेंगे कुछ इस तरह से और बराबर करके हमें बीच शोल्डर पर कट लगा देना है। अच्छे से दोनों तरफ हम यहाँ पर कट लगा देंगे। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, कॉलर से लेंगे। तो पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, कॉलर की लंबाई नाप लेते हैं। तो यहाँ पर लंबाई आ रही है साढ़े तेरह इंच और यहाँ पर मैंने पेपर पेस्टिंग ली है, इसको फोल्ड करेंगे। और गले की चौड़ाई हमारी ढाई इंच है तो ढाई इंच पर निशान लगाएँगे और यहाँ से गुलाई करेंगे। तो यहाँ पर हमारी लंबाई साढ़े तेरह इंच आ रही है, तो साढ़े तेरह इंच को हम यहाँ पर इस तरह से आधा करेंगे।
और उसके बाद में हमें यहाँ पर निशान लगा देना है। और गले की जो हमारी पट्टी है वो एक इंच चौड़ी रखेंगे। तो कुछ इस तरह से हमें निशान लगा देना है। यहाँ पर हल्की सी गुलाई करेंगे और इसी निशान के ऊपर हम यहाँ पर कटिंग करेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग भी कर लिया है। इसको हम यहाँ पर कपड़े पर चिपका लेंगे। तो हमने यहाँ पर कपड़े पर चिपका लिया है। नीचे से इस तरह से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके हमें सिलाई लगा देनी है। तो इस तरह से मैंने सिलाई को भी लगा दिया है। बचे हुए कपड़े की हम यहाँ पर कटिंग करेंगे। और उसके बाद में हम यहाँ पर दूसरा कपड़ा लेंगे और इसके ऊपर कॉलर वाली पट्टी रखेंगे और ऊपर की तरफ़ सिलाई लगा देंगे। यहाँ पर सफ़ाई के साथ कटिंग करेंगे और कट लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर इसको सीधा करेंगे और इसमें एक दाब सिलाई लगा देंगे। तो हमने यहाँ पर कॉलर को सिल लिया है। अब हम यहाँ पर शर्ट को लेंगे और इसको उल्टा रखेंगे और कॉलर को हमें सीधा रख लेना है कुछ इस तरह से। और रखने के बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, सिलाई लगाएँगे। तो पूरे गले में हम यहाँ पर कॉलर को सिल लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने सिलाई को लगा दिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो हमने सिलाई लगाई थी उसको अंदर की तरफ़ कर देंगे और इसमें दाब सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने कॉलर को भी सिल लिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसमें बाजू सिलेंगे। तो यहाँ पर मैंने बाजू को लिया है और यहाँ पर मैंने तीन इंच चौड़ी पट्टी ली है। तो इस पट्टी को हम यहाँ पर उल्टी तरफ़ से रखेंगे और एक सीधी सिलाई लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस पट्टी को सीधी तरफ़ से फोल्ड करेंगे, ठीक है। और फोल्ड करके हमें कुछ इस तरह से सिलाई लगा देनी है। तो हमने यहाँ पर बाजू में पट्टी को सिल लिया है। शर्ट को हम यहाँ पर सीधा रखेंगे और बाजू की जो सीधी साइड है वो नीचे की तरफ़ रखेंगे। तो इस तरह से हमें रख के सिलाई लगा देनी है, ठीक है। यहाँ पर जो हमने बाजू में कट लगाया है वो कट हमारा आगे वाले पल्ले पर आना चाहिए, ठीक है। और जो बीच में कट लगाया है वो कट हमारा शोल्डर के बीचों बीच आना चाहिए, तभी हमें सिलाई लगानी है। और उसके बाद में हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस तरह से कट लगा देंगे। पूरी बाजू में हमें कट लगा देना है। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो हमने सिलाई लगाई थी उसको हमें ऊपर की तरफ़ कर देना है और उसके बाद में हम यहाँ पर दाब सिलाई लगा लेते हैं पूरे में।
तो यहाँ पर मैंने एक बाजू को सिल लिया है और इसी तरीके से दूसरी बाजू सिलेंगे। तो यहाँ पर मैंने दूसरी बाजू को भी सिल लिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, शर्ट की फिटिंग करेंगे। तो दोनों पल्ले को बिल्कुल एक बराबर रखेंगे और जहाँ पर हमारा निशान लगा है तो उसी निशान के ऊपर हमें सिलाई लगानी है, ठीक है। और सिलाई हम यहाँ पर डबल लगा लेंगे। तो यहाँ पर हमारी एक तरफ से शर्ट की फिटिंग हो गई है और इसी तरीके से हम यहाँ पर दूसरी तरफ भी शर्ट की फिटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने दूसरी तरफ भी फिटिंग कर दी है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, नीचे से फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। तो इसको हमें कुछ इस तरह से फोल्ड कर देना है और फोल्ड करके हम यहाँ पर बिल्कुल किनारे पर सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को भी लगा दिया है। इसमें हमें काज और बटन भी लगा लेने हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमारी जो शर्ट है वो सिलकर तैयार हो गई है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोगों को सबसे पहले मिलेगी। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आखिर तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू.